नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। Makar Sankranti आने वाली है और Makar Sankranti दान पुण्य का ही विशेष त्यौहार होता है और दान पुण्य करने से आपके घर में सुख समृद्धि और धन की कोई कमी नहीं रहती है। Makar Sankranti पर विशेष करके चौदह दीपकों का दान किया जाता है और चौदह दीपक किस किस जगह पर दान करने चाहिए और कैसे दान करने चाहिए, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। तो दर्शकों, वैसे तो हर तीज त्यौहार पर दीपदान अवश्य करने चाहिए। तो दीपक आपको किस तरीके से दान करने हैं हम बता देते हैं। आपको ले लेना है चौदह दीपक। दीपक आप मिट्टी के बने ले सकते हैं या फिर आटे के बना सकते हैं या नए कोरे मिट्टी के भी लेकर के आ सकते हैं। इसमें कोरे दीपक ही दान किए जाते हैं। यूज़ किए हुए दीपक का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। अब हमें ले लेना है लंबी बाती। लंबी बाती ले लें और चौदह दीपकों में लगा लें। उसके बाद आपको सरसों का या फिर तिल का तेल ले लेना है। और ये दीपक कहाँ कहाँ दान करने हैं हम आपको बताते हैं। विशेष करके दान उन्हीं चीज़ों का करें जो कि जिससे भगवान प्रसन्न हो। आजकल के दौर में उल्टी सीधी चीज़ों का दान कर देते हैं, प्लास्टिक की चीज़ों का दान करते हैं और भी कई ऐसी वस्तुएं होती हैं जो कि दान करने लायक नहीं होती हैं, उनसे उनसे कोई पुण्य फल की प्राप्ति नहीं होती है। तो आप दीप दान करें। दीप दान के अलावा आप भगवान के नाम का दान कर सकते हैं, भगवान का स्मरण करें, उसी से भगवान प्रसन्न होंगे। तो दर्शकों, अब हम बताते हैं कहाँ कहाँ आपको ये चौदह दीपक का दान करना है। पहला दीपक आपको अपने घर के मंदिर में लगा देना है। आपके घर में जितने भी देवी देवता हैं सबका नाम लेकर के आप उस दीपक को प्रज्वलित करें। दूसरा दीपक आपको लगाना है अपने घर की दहलीज पर, अपने घर की चौखट पर। अपने घर की चौखट को हमेशा साफ सुथरा रखें और उसे सजा करके रखें, रंगोली बना करके रखें और दीपदान अवश्य करें। तीसरा दीपक आपको लगाना है अपने घर के बाहर दक्षिण दिशा की ओर पितृ के नाम का, अपने पितरों के नाम का, उसे दक्षिण दिशा की ओर घर के बाहर लगा दें। याद रहे, दक्षिण दिशा की ओर लगाना है जिससे आपके पितर आपसे खुश रहें। अगला दीपक जो होगा चौथे नंबर का, उसे तुलसी के पास लगाना है। तुलसी माता से आपको विनती करनी है आपके घर में सुख समृद्धि लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए। पांचवा दीपक होगा जो नदी में बहाना है आपको। नदी, तालाब, कुआं, बावड़ी, जहाँ भी आपके घर के आसपास जहाँ पवित्र जल होता हो वहाँ पर आप दीपदान करें। अगला दीपक आपको लगाना है कदम के वृक्ष के नीचे। कदम का वृक्ष बहुत ही पूजनीय माना गया है और उस वृक्ष के नीचे अगर आप बैठ कर के पूजा आराधना करते हैं तो आपकी आराधना पूजा स्वीकार होती है, जब तब भी स्वीकार होता है। अगला दीपक लगाना है आपको पीपल के वृक्ष के नीचे। पीपल के वृक्ष में सभी देवी देवताओं का वास होता है और पितरों का भी वास होता है, तो वहाँ पर आप एक दीपक जरूर प्रज्वलित करें।
अगला दीपक होगा शिव जी के मंदिर में। शिवालय में जाकर के आप उस दीपक को दान करें। लंबी बाती का दीपक होना चाहिए, सभी दीपकों में लंबी बाती अवश्य होना चाहिए। शिव मंदिर में जाकर के उस दीपक को शिव जी के सामने प्रज्वलित करें। नौवां दीपक आपको बेल के वृक्ष के नीचे दान करना है। बेल का वृक्ष बहुत ही पूजनीय माना जाता है, आप सभी को पता ही है। दसवां दीपक आपको आंवले के वृक्ष के नीचे दान करना है। आंवले का वृक्ष भी बहुत ही ज़्यादा पूजनीय माना गया है, हमारे ग्रंथों में भी लिखा गया है। ये सारे पूजनीय वृक्ष हैं, इनमें भी दीपदान करने चाहिए। अगला है अशोक के वृक्ष के नीचे दान करना चाहिए। अशोक का वृक्ष भी पूजनीय वृक्षों में से एक माना जाता है। और उसके बाद तेरहवां दीपक आपको बरगद के वृक्ष के नीचे दान करना है। बरगद का वृक्ष हम जैसे वट सावित्री व्रत की पूजा करते हैं, उसी तरह उसी के नाम का आप बरगद के वृक्ष के नीचे भी दीपदान करें। अगला दीपक आपको गौशाला में दान करना है, जहाँ पर गाय बंधी जाती है उस जगह पर आपको एक दीपक जला देना है जाकर के। आप आपके आसपास कहीं गौशाला नहीं है तो कोई बात नहीं, आप अपने घर की चौखट पर ही उस दीपक को प्रज्वलित करें, क्योंकि आपके घर के सामने भी गौ माता आती होंगी। तो इस तरीके से आपको चौदह दीपकों का दान करना है। दीपदान बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। हर तीज त्यौहार पर आप दीपदान अवश्य करें। मकर संक्रांति से रिलेटेड और भी वीडियो हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं, उन वीडियो को अवश्य देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।